ये खिलौना देखने में थोड़ा डरावना ज़रूर है, लेकिन इसको बनाने में बहुत मज़ा आएगा। इसमें एक कार्ड शीट के ऊपर जितनी हड्डियाँ हैं वो सब बनी हैं। एक मोटी सी कार्ड शीट है, इसमें पसलियों का पिंजरा, खोपड़ी, हाथ की हड्डियाँ, पैर की हड्डियाँ, ये सब बनी है। आप सबसे पहले तमाम हड्डियों को बाहर से काटकर उनकी जो आउटलाइन है उस पर से सबको अच्छी तरह से एक छोटी कैंची से काट लें। अब ये सब कटे हुए आजा हैं। इसके अलावा आपको सुई और धागे की भी ज़रूरत होगी। यहाँ अब आप देख रहे हैं कि इसका जो धड़ है, जो पसलियों का पिंजरा और खोपड़ी है, वो डबल है। इसी तरह से हाथ और पैर की दो हड्डियां हैं जिनको आपको दोहरा करना पड़ेगा। इसी तरह से दो पैरों में गोंद लगाएं और उसे आपस में बैक टू बैक चिपका दें। इसी तरह से आगे की हाथ वाली हड्डियों को भी बैक टू बैक चिपका दें। और ये जो धड़ है, यानी पसलियों का पिंजरा और खोपड़ी, ये दोहराए हैं और इस तरह से हड्डियों को सजाएं।
इसके बाद में जो पसलियों का पिंजरा और खोपड़ी है उसके दरमियान में आप गोंद लगाएं और एक मोटी झाड़ू की काड़ी चिपका दें।
और दूसरा हिस्सा खोपड़ी का और पसलियों के पिंजरे का उसके ऊपर चिपका दें। इन दोनों के दरमियान में एक हल्का सा शिगाफ होगा। और इसके बाद बाकी जो हाथ पैर की हड्डियां हैं उसके लिए अब सबसे पहले एक लंबी सुई से धागा पिरोएं। एक तरफ गांठ होगी, उसकी दूसरी तरफ एक और गांठ लगा दें। इससे ये जो सब हड्डियां हैं,
जैसे कब्जे यानी हिंजेस, ये ढीली होंगी और ये हिलडुल पाएंगे। ये इनकी खास बात है। ये देखिए, हाथ पांव सब हिल रहे हैं और जैसे ही आप काड़ी को पकड़कर थोड़ा सा झटका देंगे,
थोड़ा सा गोल घुमाएंगे, ये ढांचा बिल्कुल नाचना शुरू करेगा। आप इससे हड्डियों के बारे में तो बहुत कुछ सीखेंगे ही, लेकिन किसी चीज़ को अगर आप घुमाते हैं तो उसका रुझान बाहर जाने का होता है। ये भी आप साइंस के कानून को सीखेंगे।